नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। रहते हैं आस पास ही, लेकिन साथ नहीं होते। कुछ लोग मुझसे जलते हैं, बस खाक नहीं होते। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जिंदगी आप पर हंसती है जब आप दुखी होते हो, जिंदगी आप पर मुस्कुराती है जब आप खुश होते हो, लेकिन जिंदगी आपको सलाम करती है जब आप दूसरों को खुश करते हो। हमेशा दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाकर देखिए, भगवान भी आप पर नाज करेंगे। जिस व्यक्ति ने अपनी आदतें बदल ली वो कल बदल जाएगा, लेकिन जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, पर अपनी आदतें बदल सकते हो, और बदली हुई आदतें आपका भविष्य बदल देंगी। आप भी अपनी बुरी आदतों को छोड़ दें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जिंदगी में सफलता जरूर हासिल कर पाएंगे। अगर आपके पास जरूरत से ज्यादा है तो उसे उनसे शेयर कीजिए जिन्हें इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। तो शुरुआत में मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए भाग्यशाली रंग रहने वाला है ग्रीन कलर यानी कि हरा, और भाग्यशाली अंक जो रहेगा वो आपके लिए नंबर तीन रहेगा। आज सितारे कहते हैं कि जब तक आपका काम पूरा नहीं होता, काम की वजह से आपको मन की शांति भी नहीं मिलेगी, और तब तक आपको रुकना भी नहीं चाहिए, बल्कि काम को ख़त्म करके ही चैन लेना चाहिए। काम करते समय आपको बार-बार छोड़ देने का ख्याल मन में आ सकता है, मन की बात मत सुनिएगा, फिर भी आप खुद को प्रेरित करके ध्यान बनाए रखने की कोशिश करेंगे। अंत में जीत यकीन मानिए आपकी ही होगी। व्यक्तित्व, अपने व्यक्तित्व के बदलाव को देखकर आपको आत्मिक समाधान भी मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आप इसमें और भी बढ़ोतरी चाहते हैं तो आपको मेडिटेशन यानी करना चाहिए रोज़ सुबह अर्ली मॉर्निंग में। साथ ही में सितारे कहते हैं कि आज का दिन जो है कुछ रोचक साहित्य और ज्ञानवर्धक पुस्तकें पढ़ने में स्पेंड हो सकता है। इसका आपके व्यक्तित्व पर बहुत ही पॉजिटिव प्रभाव पड़ेगा, आपकी काफ़ी नॉलेज बढ़ सकती है। ज़िंदगी को जीने के लिए आपको कई चीज़ें मिल सकती हैं। आपके सूझबूझ के लिए किए गए निर्णय आर्थिक रूप से आपको काफ़ी मजबूत बना सकते हैं। आर्थिक स्थिति में आज कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आ रही है, सब कुछ नॉर्मल चलता रहेगा। किसी अजनबी या अपरिचित व्यक्ति से रुपए पैसे का लेन देन करते समय आज आपको सावधानी बरतने की बेहद ज़रूरत है। साथ ही में किसी ज़रूरतमंद दोस्त की भी मदद करने से पहले अपने बजट का जो है ध्यान ज़रूर रखना होगा, कहीं ये ना होगा बजट से बाहर हो जाए, क्योंकि आपकी भी आर्थिक स्थिति इस समय ज़्यादा मजबूत नहीं है, लेकिन हाँ नॉर्मल कही जा सकती है। तो अभी जो है आपको सबसे पहले अपने बारे में, अपनी फैमिली के, अपने बच्चों के बारे में सोचना है, फिर आप किसी और के बारे में सोचिएगा।
साथ में आज सितारे आपकी ये भी कहते हैं कि आज काम में ज़्यादा उलझन की वजह से आप परिवार को वक्त भी नहीं दे पाएंगे, ऐसा आप में से कुछ लोगों को होगा। इस बात से आपको नाराज़गी हो सकती है। आज काफ़ी सारी बातों को अकेले ही हैंडल करना पड़ सकता है, जो आपको मानसिक तनाव तो देगा ही, लेकिन हाँ, आपकी लगन काम को पूरा करने के लिए मददगार साबित हो सकती है। लेकिन आपकी जो है साथ में लगन जो है उसको स्ट्रांग करने के लिए आपको फोकस करना पड़ेगा। चाहे जो भी कठिनाइयाँ आए, आज आप जल्दी हार नहीं मानेंगे। आपका आत्मबल, आपका विश्वास हमेशा कायम रहेगा। इसी के साथ ही आज सितारे ये भी कहते हैं कि मेहमान नवाजी और मौज मस्ती में कुछ समय आप स्पेंड कर पाएंगे। दिन भर बिजी रहेंगे, काम का बोझ भी रहेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा उत्साह की वजह से और काम बनने के कारण आप थकान को भूल जाएंगे। यानी कि आज अगर आप एंटरटेनमेंट में वक्त गुजारेंगे तो थकान आपकी भूल जाएगी। चचेरे भाई बहनों से जो है संबंध आपके बहुत ही पॉजिटिव रहेंगे, उनका आना जाना लगा रहेगा। किसी छोटी सी बात को लेकर संबंधों में खटास वगैरह अगर आई थी तो इसको सुलझाने की कोशिश करें। साथ ही दूसरों की वजह से आपको भी कुछ आर्थिक समस्याएं पैदा हो सकती हैं। अगर आप समय पर ही इसको कंट्रोल कर लें तो आपको कोई भी दिक्कतें नहीं आ पाएंगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के बिजनेस के और करियर के बारे में। तो आज इस समय भाग्य और ग्रहों की स्थिति आपके कर्मों को और भी ज़्यादा मजबूत कर रही है। किसी की मदद की बजाय आप खुद भी सभी कार्य करने में सक्षम रहेंगे। नौकरी पेशा व्यक्ति किसी भी सरकारी मामलों को ध्यानपूर्वक हल कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी उनको सॉल्व करने में। आर्थिक स्थिति को सुधारने का प्रयास आपका लगातार जारी रहेगा। कार्यक्षेत्र में सभी फैसला आपको ही लेना पड़ेगा, क्योंकि किसी और की गलती का खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। सरकारी नौकरी में भी किसी व्यक्ति के कारण परेशानी उत्पन्न हो सकती है, इसलिए लोगों से व्यवहार करते समय आपको जो है सावधानी काफ़ी हद तक अपनानी चाहिए। प्लानिंग्स के अनुसार ही काम करें, तभी स्ट्रेस कम होगा, वरना उथल पुथल हो सकती है। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कोई भी चीज़ व्यवस्थित नहीं है। तो आपको जो है प्लानिंग के साथ ही हर कार्य को करना चाहिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ आपके लिए कहती है कि पारिवारिक जो माहौल है, वातावरण है, वो सब कुछ नॉर्मल ही रहेगा। किसी विपरीत लिंगी मित्र से दोस्ती प्रेम में परिणित हो सकती है। साथ ही में आज पार्टनर्स में कंपैटिबिलिटी होने की वजह से सुख और शांति भरी रहेगी। आपस में आज राय मिलती नजर आएगी।
लव लाइफ से जुड़े विचार बदलने के लिए अपने अंदर बदलाव लाना बेहद ज़रूरी है। इसके लिए आज मोटिवेशन का सहारा ले सकते हैं। साथ में आज सितारे कहते हैं कि दिन भर की व्यवस्था के बावजूद परिवार के साथ खुशनुमा समय आप बिता पाएंगे। विवाह से रिलेटेड चीज़ों का खुलासा होने की संभावना भी बन रही है, इसलिए अभी इन सब बातों से दूर ही रहें तो ही आपके लिए अच्छा साबित होगा। चलिए बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य कहता है कि काम की अधिकता और तनाव की वजह से सिर दर्द या माइग्रेन की दर्द उठ सकती है। आपका स्वास्थ्य आपके लिए चिंता का आज विषय हो सकता है। गलत खान पान की वजह से आपको जो है इसका असर जो है आपके वज़न पर पड़ सकता है, इसलिए आपको काफ़ी हद तक खाने पीने की चीज़ों पर जो है सावधानी बरतनी होगी। वही चीज़ें खाएं जो आपके लिए बेहतर रहेंगे। साथ ही में आज ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ वाले मरीजों को ध्यान रखना है। आपको हल्की फुल्की चीज़ें खानी चाहिए, मीठा नहीं खाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तनाव से दूर रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको शिव परिवार की पूजा करनी चाहिए। साथ ही में अगर आप भगवान शिव के मंत्र का जाप करते हैं, जैसे कि ओम नमः शिवाय या फिर ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मोक्षिमामृतात्, इस मंत्र का भी जाप करते हैं तो आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिल सकता है। साथ ही में जो सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट है वो आपको ज़रूर करनी है कि आपको मेडिटेशन ज़रूर करना है। तो आपको इन बड़े ही आसान उपाय से आपको बहुत हद तक और बड़ा फ़ायदा हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।